हाई गाईस मैं हूँ सौरफ और आज हम सीखेंगे कैसे एक बॉलिवूट सॉंग बनाया जाता है तो इस वीडियो के लिए जो मैंने सॉंग सेलेक्ट किया है उसका नाम है तुम ही हो फ्रम आशिकी टू तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले सबस्क्राइब कीजिए म्यूजिक प्रोडक्शन चैनल को और पैल आइकन को दबाईए सबसे पहले देरेस्ट वीडियो देखने के लिए तो सबसे पहले हमने क्या करना है हमने अपने गाने का टैंपो सेट करना है जो की वन थर्टी मिलता है बट आपको यह 94 पे लेकि आना है क्योंकि गाने का टैंपो 94 है उसके बाद जो इंट्रो पे sound सुनाई देता है वो है प्यानो का sound तो उसके लिए मैं use करने वाला हूँ piano deck का piano ये बहुत सभी piano ये इसमें आपको बहुत सारे options मल जाते हैं इस पर एक separate video लग से बनाऊंगा तो एक बार पहले हम इसका sound सुनते हैं कैसा sound करता है ये piano cool तो इसमें आपको अब जो चीज करनी है वो है सबसे पहले तो इसका sustain pedal on कर देना आप जो की है ये उसके बाद sound सुनना cool तो चलिए फिर सबसे पहले हम इसका piano ही record करते हैं कि कैसा sound करता है record करने के लिए सबसे पहले आप record के बटन को दबाना उसके बाद यहां पर dialogue box open होगा जिसमें आपको notes and automation पर क्लिक करना है और space bar दबाके recording शुरू हो जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं cool तो चलिए इसके piano roll पर देखते हैं हमने क्या record किया है तो यह जो भी चीज़े record हुई है बहुत सारी timing से आगे पीछे हुई है तो उसको fix करने के लिए सबसे बहले हम इन सब को select करेंगे control all control a दबाके उसके बाद यहां tools पर जाएंगे उसके बाद यहां पर quick quantize का option होगा उस पर आप click कर देना और आपका काम हो जाएगा तो चलिए एक बार सुनते हैं कैसा sound करता है यह देखिए जैसे यह वाला last वाला part आपका एकदम से आगे पीछे हो गया तो हम कुछ नहीं करना है इस part को हम delete करेंगे और अपने पीछे वाले part को paste कर देंगे paste करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है उतने part को select करना shift दबाना आपके mouse का left click और drag कर लेना आगे और अगर आपको velocity वगेरा में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो इसकी velocity को आप उपन नीचे यहां से change कर सकते हो जैसे मुझे लग रहा है कि यह fourth note पे एकदम से बहुत जादा sound है तो थोड़ा कम कर सकता हूं जैसे कि कि यह बहुत जादा पंचारा तो इसको मैं थोड़ा सा कम कर सकता हूं चारों में है कि अग्टर तो चलिए इसको हम अपने टाइम लाइन पर पेस्ट करते हैं अरेंजमेंट वाले section पर यह हमने कर दिया पेस्ट यह हो गया हमारा इंट्रो तो इसके बाद जब गाना शुरू होता है वहां पर प्यानो सेम चल रहा होता है लेकिन जैसी गाने के notes चेंज होते हैं वैसी प्यानो भी हलकलका चेंज होत कि अगर को अगर को तो हमने अपना वर्स का प्यानो रिकार्ट कर लिया है एक बार हम इसको पहले normally सुनते हैं कैसा sound कर रहा है खूल तो हमने क्या गरना है same चीज इन सब को select करेंगे tool पर जाएंगे quick quantize और done अब एक बार सुनते हैं कुछ आगे पीछे तो नहीं हुआ वन्ना हम उसको दुबारा से एक बार सही करेंगे बढ़िया तो चली इसको भी हम आगे से paste कर देते हैं अपने arrangement section में खूल तो एक बार इस पूरे section को एक साथ सुनते हैं कैसा sound करता है cool तो अब हमें क्या करना है इस पूरे वर्स का प्यानो ऐसे ही record करके copy based करना है क्योंकि पहली की starting की चार लाइने सेम ही है तो हम copy based करेंगे एक बार vocals के साथ सुनते हैं हम तेरे बना अब रह नहीं सकते तेरे बना क्या वजूद मेरा तुझसे जुदा कर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा Cool अब जब तुम ही हो वाली line आएगी यहां पे हमें प्यानो की records डालने हैं दुबारा से तो चलिए इसको भी एक बार record करते हैं फिर से मैं यहां पे एक pattern चेंज करूंगा और वापस से same process record का option, notes and automation और space तबा के recording शुरू Cool तो हमने यह record कर लिया है same process दुबारा से सब को select करेंगे tools पे जाके quick quantize और सुनेंगे क्या sound करता है थोड़ा सा यहां पे मेरी chords गलत हुई है मैं उनको दुबारा से record करता हूँ एक बार पहले मैं चेक कर लेता हूँ कैसा sound कर रहा है यह कि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिन्दगी यहां पे change होगा चीक है तो यहां पे आएगा हमारा C sharp major तो हम उसे दुबारा से record करेंगे चले तो हम पूरे को दुबारा से record करते हैं सेम चीज़ क्योंकि तुरी हो, अब तुरी हो, अब तुरी हो, अब तुरी हो जाँ एक बार सुनते हैं sound कैसा करता है क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिन्दगी अब तुम ही हो, खूल तो सेम प्रॉसेस दुबारा से सब को select करेंगे टूल्स पर जाके quick quantize और we are done सेम चीज़ इसको भी हम अपने arrangement के section में जाके रख देंगे इसकी जगा पर तो जैसी कि आप सबने गाना तो सुना ही होगा स्टार्टिंग में जो पहली लाइन आती हम तेरे बिन वाली तो एक ही बार आती है यहां पर मैंने दो बार करेंगे तो कुछ नहीं करना है मैं अब काने के साथ एक बार चेक करता हूं उसके बाद काट पीट करके आगा बीचे कर दूँगा लेट सी हम तेरे बनाबर नहीं सकते तेरे बना क्या वजूद मेरा यहां पर तो हम इस पोर्शन को काटेंगे और इसे आगे डाल देंगे क्योंकि यहां पर फिर से हमारा इंट्रो वाला पार्ट आने वाला है तो हम उसको रखेंगे हमने कापी बेस्ट किया वाप इसे चीज़े रखी एक बार सुनते हैं हम तेरे बना बना नहीं सकते तेरे बना क्या वजूद मेरा तुझसे जुदा कर हो जाए तो हमने यह चीज़ भी कर ली तो इसके बाद जो चीज़ हम एड़ करेंगे वो है कुछ पैड्स जो कि मैं यूज करने वाला हूँ अपना एक्सपेंड यह थर्ड पार्टी प्लगिन है मेरे को बहुत सस्ते में मिला तो मैंने खरीद लिया प्लगिन बुटीक में जाके आप खरी सकते हूं मझे पांच डॉलर के राउंड पढ़ा था यह काफी सही बागिन है बहुत सारी चीज़ है तो मैं इसमें से कोई भी एक पैड लोंगा यूजुली सॉफ्ट पैड की तरफ जाओंगा तो चेक करते हैं एक बार नहीं खूल तो अभी काम चलाने के लिए हम फिलाल इसको ही यूज करते हैं तो हमें यह मेंली जो हमारा बीच का यह पार्ट चूटा हुआ है हमें खाली यहां पर पैड डालने अभी के लिए पांकी अरेंजमेंट में आगे देखेंगे तो एक बार चेक करते हैं तो हमें खाली नॉर्मल सा पैड़न चेंज करना है वापस से सेम प्रोसेस होगा बूरा रिकॉर्डिंग नोट्स अन आर्टोमेशन स्पेस बार और यह गो अब यह पैड हमने क्यों डाला इसका मेंन रीजन यही है कि वहाँ पर खाली खाली साउंड ना करें क्योंकि इससे पहले हमारे पर अल्मोस्ट जो चीज आ चुकी है वो हमें लग रहा है कि थोड़ा थोड़ा भरा हुआ साउंड है अब एक दम से वहाँ पर पीक पहुंचने के बाद हम टिप नहीं कर सकते हैं तो हमने यहां पर पैट का साहरा लिया साउंड सुनता है खूल चीक है तो एक बार हम स्टार्टिंग से लास तक सुनते हैं इसको कैसा साउंड करता है हम तेरे बना अब रह नहीं सकते तेरे बना क्या वजूद मेरा हम तेरे बना अब रह नहीं सकते तेरे बना क्या वजूद मेरा तुझ से जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा तो हमारे यहाला पार्ट almost done हो चुका है जहां पर प्यानों की चीज़ें आनी थी वो आ चुकी हैं सारी अब बाकी जो next इसमें चीज आएंगी वो होगा इसका rhythm section वो हम cover करेंगे इसकी next video में तब तक के लिए guys आप सब मुझे इंस्टा पे follow कर सकते हो ताकि आप सब को पता चले जाए कि मेरा next video कब आना वाला है same topic पे तो please guys do follow me on instagram और इस video को जाद से जाद आप share करो तब तक के लिए thank you bye bye